अब बताईए हम देख रहे हैं कि थोड़ा एनरजी, ओल इन गैस, पी एस यूज की तरफ से थोड़ा बहुत सहारा है, सर आपकी बेस पिक्स कहां से आ रही है आज? पिक कोई मेटल्स हाथ नहीं लगा रहा था, 222 रुपे में वेदान था, 855 में टादा स्टील और हिंडाल को 316 में, इंडियन होटेल 216 वाला 230 हो गया और बोश मेरा फेवरेट 13,200 वाला 15,500 अब आपके लिए दो नहीं तीन आइडियाज हैं और तीनों ग्लू चिप्स हैं आ और इन वेरी स्वीट स्पेस क्योंकि खाने पीने की पदार्तों में और दिमांड बढ़नी हैं और UPL is giving a very good entry point at this 640,10 रुपे इसमें डिविडेंड है, मुझे लगता है, it's an excellent play at this 641, 642, keep a stop loss of 625, look for targets of 675, second pick would be the largest private insurer undoubtedly HDFC Life, HDFC Life 610 से आ गया 545 पे ये लेने वाले मौके हैं, इसका भाव वापिश 600 दिखता है, लेकिन अभी 545, 646 में लीजिए, stop loss of 532, target of 575, that can come in by tomorrow, and thirdly by कोफोर, 3655 to 3665, stop loss of 3555, target of 3825. Point taken sir, thank you so much, हमारे साथ जड़ने के लिए, बताने के लिए कि कहा कहा पे मौके आज कमाई के दिखाई दे रहे हैं, तो UPL, 441, 42 के पास, sir ने entry की recommendation दिए, 625 का stop loss, 675 तक का target आपको UPL में मिल जाएगा, जो Life Futures के हम बात करें, HDFC Life, 545 के पास, entry का अच्छा level sir को दिखा है, 532 क stop loss, 575 तक ही उपर जाता देख रहें, eventually 600 को भी sir ने इंकार नहीं किया है, उनको लगता है कि उससे पहले 575 का level दिखेगा, and last but not the least, co-forge, यहां पर भी खरदारी की recommendation निकल कर आई है, ध्यान रखिएगा, July Futures में ये position बताई है, 3825 का target और 3555 का stop loss आपको strategy में लगा कर चलना ह कर दो कर दो कर दो